जय हिंद दोस्तों welcome back my channel friend. आज हम देखने वाले हैं 25 मई के करंट अफेयर जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 25 मई के current affairs friends. Friend question number first है, कितने करोड़ रुपए में स्थापित भारत के पहले 5G टेस्ट बैंड का उद्घाटन किया गया? फ्रेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि 5G का टेस्ट बैंड हमने स्टार्ट कर दिया है और इसका जो पहली जो खर्च आया इसके अंदर वो है ऑप्शन सी 220 करोड़ रुपए का, ठीक है ना। 220 करोड़ रुपए का खर्च के साथ पहला जो हमारा 5G टेस्ट बैंड है वो कहाँ पे? आईआईटी मद्रास में, और हमारे केंद्रीय आईटी मंत्री वैश अश्विनी वैष्णव जी ने इसका पहला कॉल करके उद्घाटन किया, ठीक है। तो आईआईटी मद्रास के अंदर इसका पहला प्रशिक्षण किया गया है, तो इंपॉर्टेंट है, दो सौ बीस करोड़ रुपए का इसमें खर्चा आएगा, आया है, ठीक है। अब इसको धीरे धीरे हम पूरे भारत में और आगे ही इसको फैलाना है, तो देख सकते हो। तो फाइव जी प्रशिक्षण आज संस्थानों द्वारा और आईआईटी मद्रास के नेतृत्व में एक बहुत हितधारक सहयोग परियोजना है। अन्य सात संस्थान IIT Delhi, IIT Madras, Hyderabad, IIT Bombay, IIT Kanpur, IIT IS Bengaluru और society for applied microwave microwave electronics engineering and research centre, इन सभी जगहों पे इस चीज़ का ट्रायल किया जाने वाला है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर सेकंड है, विश्व बैंक ने खाद्य संकटों को कम करने के लिए कितने बिलियन डॉलर की सहायता देने की घोषणा की है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 30 बिलियन डॉलर की इसमें सहायता देने की घोषणा की गई है, ठीक है। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर थर्ड है, विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड टर्टल डे कब मनाया जाता है फ्रेंड? तो ये 23 मई को बनाया जाता है, ठीक है ना। 23 मई को हम वर्ल्ड टर्टल डे मनाते हैं। एक गैर लाभकारी संगठन अमेरिका कछुआ बचाव द्वारा हर साल 23 मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है। यह दिवस दुनिया भर के कछुओं और उनके लुप्त हो रहे आवासों की रक्षा करने के लिए लोगों को जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है, ठीक है। तो याद रखना है आपको, उसकी थीम भी है सेलिब्रेट है, विषय सभी को कछुओं से प्यार करने और बचाने के लिए पूछता है, ठीक है। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड? तो विश्व थायराइड दिवस फ्रेंड आज के दिन 25 मई को ये बनाया जाता है, ठीक है ना। तो विश्व थायराइड दिवस रोगों को उनके लक्षणों, रोकथाम और बचा उपचार के बारे में जागरूकता और समझ को बढ़ावा देने के लिए 25 मई को हम विश्व थायराइड दिवस बनाते हैं, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें थीम की, तो यह आप नहीं, यह आपका थायराइड है, ठीक है। इस साल की थीम रखी है तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना, यह आप नहीं है, यह आपका थायराइड है। तो इस साल की जो थीम है इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार यहाँ से क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे friends. Friend question number fifth है, छोटा क्वेश्चन है पर ऐसे क्वेश्चन के चांस ज़्यादा ज़्यादा रहते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य की महिला हॉकी टीम ने बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है। तो फ्रेंड वो कौन सा राज्य बना है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ओडिशा। ठीक है ना, उड़ीसा राज्य ने बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का फाइनल जी फाइनल में कर्नाटका को दो ज़ीरो से हराकर ये खिताब अपने नाम किया है स्वर्ण पदक का। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्री ने बायोटेक शोधकर्ताओं और स्टार्टअप के लिए एकल राष्ट्रीय पोर्टल का अनावरण किया है फ्रेंड? तो कौन से मंत्री हैं वो? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी जितेंद्र सिंह द्वारा ये पोर्टल का अनावरण किया गया है, जिसके माध्यम से लोगों को अब बायोटेक शोधकर्ताओं और स्टार्टअप के लिए एक एकल राष्ट्रीय पोर्टल का अनावरण किया है। देश में जैविक अनुसंधान और जैविक गतिविधियों के लिए नियामक अनुमति चाहने के वाले सभी को बायो आर आर ए पी का उपयोग करेंगे। मंत्री के अनुसार भारतीय युवाओं के लिए जैविक औद्योगिक तेजी में एक व्यवहारिक संरक्षण और करियर विकल्प बन गया है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो इसका एक नया जो पोर्टल है जितेंद्र सिंह द्वारा इसका अनावरण किया गया है। ठीक है friend, very very important question है, याद रखना, ये क्वेश्चन आने के चांस रहेंगे। लिबरल पार्टी के नेता एंटनी एल एल्बसीन ने हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो फ्रेंड अभी आपको अभी हाल ही में आपको क्वाड देश में देखे होंगे ये। ठीक है, तो ये ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री की उन्होंने शपथ ली है। ठीक है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री बने एंथनी। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर एट है, कौन एवरेस्ट बेस कैंप फतेह करने वाली पहली कम उम्र की भारतीय पर्वतारोही बन गई हैं? फ्रेंड ये कौन है? तो उनका नाम है ऑप्शन डी रिदम ममानिया। ठीक है, रिमन रिदम ममानिया ने एवरेस्ट में जो उनका बेस कैंप एवरेस्ट का, उसको फतह करने वाली एक सबसे कम उम्र की पहली आ, महिला बनी है, कम उम्र की है, जिनकी उम्र है दस वर्ष। ठीक है ना, इनकी दस वर्ष उम्र है, इन्होंने सबसे कम उम्र में इसको फतेह किया है। ठीक है, बताते हैं कि रिदम ने पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ मीटर की ऊंचाई पर 11 दिनों के बेस कैंप की चढ़ाई पूरी कर एक दुर्लभ उपलब्धि हासिल की है। ठीक है ना, बहुत ऊपर इन हाइट पे इन्होंने ये चढ़ाई की है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, ग्यारह दिनों में ये कार्य किया है, दस वर्ष की इनकी उम्र है। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस राज्य ने लॉन्च किया है संभव पोर्टल? ठीक है, तो किस राज्य ने लॉन्च किया ये? ये राइट आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। ठीक है ना, उत्तर प्रदेश के अंदर हाल ही में बहुत ज़्यादा समस्या देखनी पड़ रही थी ऊर्जा से रिलेटेड, तो इनकी शिकायतों को निदान करने के लिए विकास मंत्री अरविंद शर्मा ने उत्तर प्रदेश में दो विभागों को सार्वजनिक शिकायतों और निगरानी कार्यक्रम और योजनाओं के निपटान के लिए संभव पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है, संभव पोर्टल मल्टी मॉडल प्लेटफॉर्म है जिसमें सार्वजनिक शिकायतों को तेजी से और प्रभावी ढंग से निपटान और सुशासन प्रदान करने, सार्वजनिक सेवा वितरण को पारदर्शी और जवाबदेही बनाने के लिए लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो संभव पोर्टल उत्तर प्रदेश के लिए लॉन्च किया गया है। ठीक है फ्रेंड क्वेश्चन नंबर टेंथ है, इंपॉर्टेंट है, किस राज्य में 21 जून को <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा? फ्रेंड आपको पता है 21 जून को हम अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं। इस दिन ये दिन बहुत बड़ा होता है, ठीक है, इक्कीस जून। तो ये राज्य जो है कर्नाटका राज्य के अंदर हम आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस होगा, ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड ये दस क्वेश्चन थे इंपॉर्टेंट। तो फ्रेंड इसी तरीके की वीडियो के चैनल को subscribe and bell icon click करें ताकि आपको time to time current affairs मिलते रहें। So friend thank you for watching my video friend, thank you, thank you friends.